Makar Rashi वालों का आज का दिन यानी कि 31 December 2020 का दिन कैसा बीतेगा। लेकिन सबसे पहले मैं आपसे बात करने वाला हूं 31 December 2020 के पंचांग के बारे में। आज तिथि है प्रतिपदा, नक्षत्र है पुनर्वसु, पक्ष है कृष्ण पक्ष, दिन है गुरुवार। आज के दिन सूर्य उदय का समय है सात बज के तेरह मिनट में, सूर्य अस्त का समय है पाँच बज के पैंतीस मिनट में। आज का दिन काल है दस घंटे इक्कीस मिनट सोलह सेकंड का। महीना है पौष। आज के दिन शुभ समय शुरू होता है बारह बज के तीन मिनट पीएम से बारह बज के पैंतालीस मिनट पीएम तक। अशुभ काल शुरू होता है दस बज के चालीस मिनट एएम से ग्यारह बज के बाईस मिनट एएम तक। राहु काल शुरू होता है एक बज के बयालीस मिनट पीएम से दो बज के उनसठ मिनट पीएम तक। दिशा शूल है दक्षिण दिशा की ओर। तो ये था aaj ka panchang। मित्रों, आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दें, साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर दें। इस वीडियो के नीचे हरे हरे महादेव कमेंट कर दें। इस वीडियो के अंत में आपके आने वाले समय का अनोखा टोटका, भाग्यशाली रंग और भाग्यशाली अंक है, तो आप उसे भी देखें ताकि आपका आने वाला समय बेहतर और शानदार हो सके। मित्रों, सबसे पहले मैं आपसे बात करने वाला हूं आपके स्वास्थ्य के बारे में। दोस्तों, स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से आपका समय बहुत ज़्यादा बेहतर और शानदार है। मित्रों, आने वाले समय से पहले अगर आप में से कोई भी जातक, कोई भी दर्शक बीमार थे, अगर आपका स्वास्थ्य आपका साथ नहीं दे रहा था, तो आने वाले समय के दौरान आपके स्वास्थ्य के मामलों में कहीं कोई परेशानी, कहीं कोई समस्या नहीं होगा।
लेकिन आने वाले समय के दौरान अगर आपके धन संपत्ति की बात करें तो पैसों के दृष्टिकोण से आपका समय सामान्य से बहुत ज़्यादा नीचे है। दोस्तों, आने वाले समय के दौरान अपने फिजूल खर्ची पे, अपने फालतू के खर्चों पे आपको ध्यान देना होगा, आपको कंट्रोल करना होगा। मित्रों, आने वाले समय के दौरान जहां खर्च करना आवश्यक नहीं हो, जहां बिना खर्च किए हुए भी आपका काम हो जाए, तो ऐसे जगहों पर खर्च करने से आपको बचना होगा। मित्रों, आने वाले समय के दौरान अगर आपके घर परिवार की बात करें तो घर परिवार के दृष्टिकोण से आपका समय सामान्य तौर पे बहुत ज़्यादा बेहतर और शानदार है। दोस्तों, आने वाले समय के दौरान अगर आप अपने घर परिवार में कोई भी परिवर्तन, कोई भी बदलाव करना चाहते हैं तो परिवर्तन के दृष्टिकोण से आपका समय आपका साथ अवश्य देगा और इस कारण से आने वाले समय के दौरान आपका पारिवारिक जीवन बहुत ज़्यादा बेहतर और शानदार होगा। तो इसके बाद बात करते हैं कि आने वाले समय के दौरान आपके लिए अनोखा टोटका, भाग्यशाली रंग और भाग्यशाली अंक क्या है। मित्रों, आने वाले समय के दौरान अपने समय को बेहतर और शानदार बनाने के लिए आपको सूर्य उदय के समय कम से कम गेहूं के ग्यारह दानों का सेवन करना होगा। अगर आप ऐसा करते हैं तो आपका आने वाला समय बहुत ज़्यादा बेहतर और शानदार होगा। आज आपके लिए भाग्यशाली रंग है नारंगी और सुनहरा। आज आपके लिए भाग्यशाली अंक है चार यानी कि फोर। तो यही था आपके आने वाले समय का Rashifal. तो इस वीडियो को आप लाइक कर दें, साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर दें, इस वीडियो को आप हर जगह शेयर कर दें। धन्यवाद।